झारखंड विधानसभा में वित्त वर्ष 2021-22 का बजट पेश हुआ, जो वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के द्वारा पेश किया गया। सदन में झारखंड का बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने इस वित्त वर्ष में विकास दर साढ़े नौ फीसदी रहने का अनुमान जताया। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी ने कहा कि सरकार लॉन्ग टर्म प्लान के तहत कार्य कर रही है, इसका दूरगामी परिणाम दिखेगा। और ये बजट हमारे ग्रामीण भाइयों और बहनों को देखते हुए बनाया गया है। और ये सही भी है दोस्तों, क्योंकि झारखंड की आबादी है 3.3 करोड़, यानी तीन दशमलव तीन करोड़ 2011 के सेंसस के अनुसार, जिसमें से दोस्तों आपको पता होगा छिहत्तर प्रतिशत जो आबादी है वो रूरल आबादी है दोस्तों, यानी गांवों और कस्बों में बसने वाली आबादी है। सिर्फ 24 प्रतिशत झारखंड की आबादी अर्बन एरियाज़ यानी सिटीज़ और टाउन्स में एग्जिस्ट करती हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इस बजट में किसको क्या मिला। वैसे सरकार ने इसे ऑलराउंडर बजट ठहराया है, लेकिन आइए जानते हैं सरकार का ये तर्क कितना सही है। झारखंड में मनरेगा मजदूरों की मजदूरी दर इकतीस रुपये बढ़ा दी गई है, जो पहले एक सौ चौरानवे रुपये हुआ करती थी दोस्तों, अब वो बढ़ के दो सौ पच्चीस रुपये हो गई है। इसकी घोषणा आज सरकार ने बजट में की। अब जानते हैं ग्रामीण महिलाओं के लिए इस बजट में क्या है। इस बजट में ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं के विकास पर भी जोर दिया गया है। वर्ष 2021-22 में पचास हजार सखी मंडलों को चक्रीय निधि तथा बीस हजार सखी मंडलों को सामुदायिक निधि कम्युनिटी फंड उपलब्ध कराने पर जोर दिया गया है। अब जान लेते हैं दोस्तों किसानों के लिए इस बजट में क्या है। किसानों की ऋण माफी के लिए 1200 करोड़ रुपए आवंटित हुए हैं। झारखंड के किसानों को ऋण माफी को लेकर राज्य सरकार काफ़ी गंभीर दिख रही है इस बार। बजट में भी इसका प्रभाव दिखा। वित्त मंत्री डॉक्टर उरांव ने सदन को बताया कि कृषि ऋण माफी के लिए 1200 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं ताकि राज्य के किसानों को खेती बाड़ी करने में कोई परेशानी उत्पन्न ना हो। इसके अलावा
सरकार ने गन्ना किसानों के विकास के लिए 30 करोड़ से अधिक का प्रावधान भी बताया है। आपको बता दें कि राज्य में पहली बार गन्ना विकास के लिए भी 30 करोड़ से अधिक का प्रावधान करने की संभावना जताई जा रही है। सार्वभौमिक पेंशन योजना झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार यूनिवर्सल पेंशन स्कीम शुरू करने जा रही है। इसके तहत बुजुर्ग, दिव्यांग एवं अनाथों का सरकार सूद लेगी और उन्हें पेंशन राशि के जरिए आर्थिक मदद करेगी। झारखंड के असहाय व लाचार लोगों को पेंशन के लिए अब भटकना नहीं पड़ेगा।
दूसरा है झारखंड असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा योजना। वित्तीय वर्ष 2021-22 में डेढ़ लाख श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन करते हुए उन्हें इस सामाजिक सुरक्षा योजना से लाभान्वित करने का लक्ष्य लिया है सरकार ने।
इसके तहत असंगठित कर्मचारी की मृत्यु या दुर्घटना हो जाने पर
अब उनके परिवार को उनकी मृत्यु के मरणोपरांत मृत्यु या दुर्घटना सहायता योजना, अंत्योष्टि सहायता योजना, असंगठित कर्मकारों के बच्चों के लिए मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना, कौशल उन्नयन योजना एवं चिकित्सा सहायता योजना का भी अब लाभ मिल सकेगा।
अब दोस्तों जान लेते हैं कुछ नई योजनाओं के बारे में। पहला है मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना।
मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना वित्तीय वर्ष 2021-22 में झारखंड की हेमंत सरकार नई योजना शुरू करने जा रही है। इसी वित्तीय वर्ष से सरकार मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना लागू करेगी, जिसमें युवाओं को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा।
स्फूर्ति योजना यानी scheme of fund for regeneration and traditional industries के अंतर्गत स्वीकृत सात क्लस्टर का कार्यवहन वित्तीय वर्ष 2021-22 में किया जाएगा। वित्तीय वर्ष 2021-22 में माइनिंग कॉरिडोर के निर्माण के लिए गिरिडीह, धनबाद और देवघर में रिंग रोड बनाया जाएगा। इसी क्रम में गुरुजी किचन योजना भी शुरू की जाएगी। इसके तहत चलाए जा रहे दाल भात केंद्रों के अलावा नए भोजन केंद्र भी खोले जाएंगे।
अब आखिर में दोस्तों Jharkhand Budget की कुछ मुख्य बातें। गौ मुक्ति धाम की स्थापना होगी। दुमका के मसलिया में मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना लागू की जाएगी। राज्य में दाल भात केंद्रों से अतिरिक्त गुरुजी किचन योजना चलाई जाएगी। इसके तहत पाँच रुपये में भोजन दिया जाएगा। शहीद ग्राम विकास योजना के लिए पाँच करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे। झारखंड खुला विश्वविद्यालय की स्थापना होगी, यानी कि झारखंड ओपन यूनिवर्सिटी, जैसे Indira Gandhi national open university है, उसी के तर्ज पर। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग तथा दिव्यांग युवाओं को स्वरोजगार के लिए अनुदान दिया जाएगा। लुगुबुरु और रजरप्पा पर्यटन स्थल का विकास किया जाएगा। तीन हजार नए बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास का निर्माण होगा। जोड़ा बैल वितरण की योजना शुरू होगी। गोपालकों से बाछा लेकर बैल तैयार कर किसानों के बीच वितरित किए जाएंगे। किसानों एवं व्यापारियों के बीच बेहतर समन्वय के लिए चेंबर ऑफ farmers का गठन किया जाएगा। कृषक समूह विकसित होंगे तथा लघु कृषि उद्योग को बढ़ावा मिलेगा। झारखंड राज्य उद्यान प्रोत्साहन सोसाइटी का भी गठन होगा। इससे बागवानी योजनाओं को मजबूती मिलेगी।
दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो कृपया इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।